हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने वाले हैं विंटर स्पेशल vegetable Pulao. वैसे तो आप इस पुलाव को किसी भी सीज़न में बना सकते हैं, लेकिन सर्दियों में जो इसका स्वाद है, इसको खाने का मज़ा ही कुछ अलग है। तो चलिए शुरू करते हैं। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक भी कर दें। तो अब हम शुरू करते हैं पुलाव बनाना। vegetable Pulao बनाने के लिए हमने लिए हैं चावल, इसको मैंने 80% बॉईल कर लिया है। एक बाउल मटर, दो प्याज। सब्जियों में हमने लिया है patta gobhi, shimla mirch और gajar. patta gobhi को हमें इस तरह से काटना है और shimla mirch और gajar को हमें इस आकार में लंबा काटना है। मसालों में हमने लिया है garam masala, namak, lal mirch, jeera. और खड़े मसालों में लिया है tej patta, laung और kaali mirch. अब हमने एक कढ़ाई ली है और इसमें हम डाल रहे हैं दो चम्मच घी। अब इसमें डालेंगे tej patta, laung और एक चम्मच jeera. जीरे को हमें हल्का सुनहरा करना है और इसको सुनहरा होने के बाद अब हम इसमें डाल रहे हैं प्याज। अब प्याज को भी हमें गोल्डन ब्राउन होने तक, इसे सुनहरा होने तक हमें इसको भूनना है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं, उससे प्याज जल्दी भुन जाते हैं। तो देखिए प्याज हमारे फ्राई हो चुके हैं और अब हम इसमें डाल रहे हैं सब्जियां। सबसे पहले डालेंगे मटर और इसमें डालेंगे बाकी जो सब्जियां हमने काट कर रख रखी थी, shimla mirch, patta gobhi और gajar. तो देखिए सब्जियों को देखने से ही लग रहा है कि कितना कलरफुल ये पुलाव बनने वाला है। अब हम इन सब्जी में डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डाल लें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको प्लेट से कवर कर कर ढककर पकाएंगे, जिससे कि सब्जियों में जल्दी सॉफ्टनेस आ जाए। तो देखिए सब्जियां हमारी बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो चुकी हैं और अब हम इसमें डालेंगे चावल, जिसको हमने 80% बॉईल करके रख रखा था। चावल को कढ़ाई में डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, क्योंकि थोड़ा सा हम पहले सब्जियों में भी डाल चुके हैं। और हम इसमें डालेंगे lal mirch और थोड़ा सा garam masala. अब ये सब डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि चावल, सब्ज़ी, मसाले सब आपस में अच्छे से मिल जाएं।
इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच biryani masala. आप चाहें तो इस मसाले को अवॉइड भी कर सकते हैं, बट इसको डालने से इसका स्वाद और भी अच्छा आएगा। अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, पुलाव तो हमारा तैयार हो चुका है। अब हम करते हैं इसको थोड़ा Garnish. उसके लिए मैंने लिया है धनिया और ये लिए हैं मैंने Fried aloo. आलू को मैंने लंबा काट कर उसको फ्राई कर लिया है। और अब हम इसको इस तरह से पुलाव पर डेकोरेट करेंगे, जिससे कि पुलाव का स्वाद और इसका टेक्सचर और भी अच्छा हो जाए। तो आप ये vegetable Pulao ज़रूर ट्राई करें, विंटर स्पेशल रेसिपी है। और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें ताकि हम मिलकर बनाते रहें ऐसी और भी नई नई रेसिपीज़। तो मिलते हैं अब आप अपनी नेक्स्ट वीडियो में।